नमस्कार दोसकों संपुलिदी क्रियेशन में आपका स्वागत हैं। दोस्तों आज मैं सिंगल कलनर में बहुत ही उपक्षूरत बॉटर डिजाइन लेकर आई हूँ। इस डिजाइन को आप कार्डिगन में डाल सकती हैं, गाल डालने के लिए 28 फंदे रहूं दिएखेश। निदेखेशा 1 को डालने के लिएा 18 भी फंदे एक boundary के बैसम में टालना है। और ये दो फंदे हैं दो फंदे को हम इस तरह से बुनेंगे धागा चामने है और इस तरह से हम फंदे को निकालेंगे देखे इस तरह से ये दो फंदे आ गए और धागा फिर हम चामने करेंगे और फिर उसी तरह बुनाई करेंगे यह देखे दोनों फंदों के बीचे देखे इस तरह से एक दो तीन चार फंदे हो गए और यह दो फंदे को हम उतार देंगे इस तरह से फिर धागा सामने करेंगे यह दो फंदों को हम एक चात है और बुनाई करेंगे देखे हम ने दो फंदों के बीच से अमने फिली डालके इस तरह से बुनाई करेंगे धागा सामने है धागा शामने पीछे ले जाते हुए हम इस तरव से फंदे बढ़ा लेंगे देखी यह दो फंदे हो गए और फिर धागा हम सामने करेंगे और फिर यह दोनों फंदों के बेच्छे हम फिर उखी तरशे बुनाई करेंगे इस तरह की ये चार फंदे हो गया है एक दो तीर चार धागे को पहरे हम सामने कर लेंगे उसके बाद हम गुनाई करेंगे पहरे है है चार सामने कर लीए से दो फंदे हैं एक और दो फंदे हमारे बना लिए इस दजागे सामने करेंगे दो फंदो के बीचे हम दो बार मुनाई करेंगे और दो फंदों से हम चार फंदे बना लेंगे और फिर इस फंदों को हम उतार देंगे फिर धागा सामने करेंगे और फिर धागा से लिजा कर बुनाई करेंगे और फिर धागा सामने कर लेंगे दो फंदे हमने बना लिए एक और एक ये दो फंदे और फेर मुझी तरभू नहीं करेंगे तरह से धागा चामने करेंगे और उसी तरह से हमने दो फंदे बढ़ा लिए और फिर धागा चामने करेंगे और उसी फंदे के हम दो फंदे और बना लेंगे इसी तरह से दो फंदों के हमें चार फंदे बना लेने हैं देखिए एक दो तीन और चार चार फंदे बन गए दो फंदो से हम ले चार फंदे बनाएं और यह जो लाइट का फंदा है इसे हम ऐसे हम बुन लेंगे अब देखिए यह दूख्रा राउंड पहला राउंड हमने आपको बताया यह दूकरा राउंड है पहला थंदा हम उतार लेंगे और यह जो हमने दो फंदे पर चार फंदे बनाया है तो इसे हम घटाएंगे अब यह दो फंदे को एक कर देंगे लेकि यह दो फंदे है इसे दो फंदे हैं इसे भी हम बन लेंगे यह दो फंदे हम उतार देंगे इसी तरह से चार फंदे हैं तो दो दो फंदे करके हम इसे घटाते जाएंगे पीछे चाइड के इसे दो फंदे हैं इसे देजान बहुत टाइट नहीं बुलना है थोड़ाचा धीला बुनाई रहेगा बहुत ज्यादा धीला भी नहीं रहेगा जालियां बहुत बड़ी बड़ी आ जाएंगी पहले राउंड में हमने फंदे को बढ़ाएं हैं दो फंदे के हमने चार फंदे किये और दूसरी राउंड में उल्टे चाइड के हम यह उल्टा चाइड हैं के हम पुलते साइड बहुत रोड़ को एक फंदा करते जायेंगे जो फंद को भटा करके एक फंदाओं बना लेंगे लास्ट का फंदा इसे हम बून लेंगे इस तरह से दोस्तों यह बन जायेगी मिदिकिंगे इसी तरह से यह पूरी डिजाइन बनती जहेगी in और मेब चंश करें थागा और सब्ब्सक्राइच नमुद आया है तरद न करेंगे हमें कि दो फंदों से हम फिर शे दो फंदे बना लेंगे ये दो फंदों से हमने चार फंदे बना लिया एक दो तीन चार फंदे ये बन गया है फिर धागा हम चामने करेंगे और ये दो फंदे हैं फिर धागा चामने किये और फिर उसी तरह से बुनाई किये यह पूरी रौंड हमें इसी तरह से बुनना है यह फिर दो रौंड का डेजाइन है दो रौंड मैं आपको बता चुकी हूं एक तीसरी बार उसी तरह से बूल दे जाएगे यह हमारा कम्प्लीट हो गया पहला रॉंड और दूसरा रॉंड में हम उसकी तरह बुनाई करेंगे जैसा कि हम ने आप पहले बताया है पहला पंदा मुतार लेंगे और दो-दो फंदों को एक करते जाएंगे दो-दो फंदों को हम एक फंदा करते जाएंगे और उल्टे साइड से हमेशिर फंदे घटाने हैं और सीधे साइड से फंदे बढ़ाने हैं फिर दो रॉंड का यह रिजाएंगे जल्दी बन जाता है कि आप कारडिगन में भी डाल सकते हैं और मफलर में भी डाल सकते हैं शौल में भी डाल सकते हैं यह देजान बहुत ही पुर्षुरत लगेगी कलर आप अपने पसंद का लेजिये इस तरह से दोस्तों ये समारा कम्प्रियेट हो गया दोस्तों यदि हमारा ये डिजैन आपको पच्छन्द आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारी चैनल चम्दी प्रियेशन को सब्सक्राइब करना ना बुलें आज बस इतने हैं दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए डिजैन के साथ, एक नए वीडियो के साथ, इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद